हेलो फ्रेंड्स, welcome back. स्वागत है आप सभी का। तो इस चैनल पर हम आपको नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आ रहा है क्रूड ऑयल और USOIL में, और साथ ही कौन सी चीज़ें हैं जो कि इनको इम्पैक्ट करेंगी, और साथ ही क्या रहेंगे हमारे next day levels crude oil और USOIL में। तो शुरुआत कर लेते हैं कि 28 March 2024 को, यानी कि थर्सडे को क्या रह सकता है क्रूड ऑयल में। तो सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमें पहले तो यहाँ पे आज सुबह ही 9 बजे आप देख सकते हैं कितनी बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली। और पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया भी था कि ऊपर रेसिस्टेंस बहुत स्ट्रांग है, यहाँ पर रेसिस्टेंस बहुत स्ट्रांग है टेक्निकली, और ऊपर जाना इसके लिए काफ़ी मुश्किल है। और अगर क्रूड ऑयल की जो इन्वेंट्री आएगी सुबह, यानी कि 2 बजे टू ए एम पर डाटा आना था, तो वो अगर नेगेटिव आता है क्रूड ऑयल के लिए, यानी कि अगर वो बढ़ी हुई आती है तो वो नेगेटिव हो, होगा क्रूड ऑयल के लिए, और उसकी वजह से ये नीचे की ओर को जा सकता है और ऊपर स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है। तो वैसा ही हुआ कि जो एपीआई का जो यहाँ पे डाटा आया टू ए एम पर, वो जो है काफ़ी बढ़ा हुआ आया था और उसकी वजह से क्रूड ऑयल जो है उसने नीचे गिरना था, और ऐसा ही हुआ। यहाँ पर रेसिस्टेंस तो था ही और वो भी एक हो गया, और तो इसकी वजह से यहाँ पर ये काफ़ी नीचे गिरा। और नीचे गिरने के बाद जो है यहाँ पर हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उस पर भी मैंने आपको अपडेशन दे दिया था कि जो क्रूड ऑयल है वो नीचे गिर रहा है और वो इसी वजह से गिर रहा है। तो हमारा टेलीग्राम चैनल अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पे हम आपको अपडेशन देते रहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये काफ़ी नीचे तक यहाँ तक गिरा है और उसके बाद फिर इसने यहाँ पे रिकवरी लेना शुरू करा और यहाँ पे रिकवरी आई। और यहाँ पे रात को 8 बजे जो डाटा आना था उसका भी अपडेशन हमने आपको टेलीग्राम चैनल पर दिया था, लेकिन यहाँ पर देख सकते हैं कि वहाँ पर थोड़ा सा मिक्स डाटा आया। वहाँ पर जो क्रूड ऑयल की इन्वेंट्री थी वो घट बढ़ी हुई आई, तो वो नेगेटिव है क्रूड ऑयल के लिए, और गैसोलीन की इन्वेंट्री भी बढ़ी हुई आई, वो भी नेगेटिव है क्रूड ऑयल के लिए। लेकिन जो डिस्टिलेट स्टॉक्स है, ईआईए का डिस्टिलेट स्टॉक्स है, वो यहाँ पर घटा हुआ आया, और वो घटा हुआ आया इसका मतलब है कि यहाँ पे क्रूड ऑयल जो है उसके लिए वो पॉजिटिव था। तो यहाँ पर थोड़ा सा ये पॉजिटिव गया, लेकिन आप देख सकते हैं कि क्योंकि मिक्स डाटा है तो जितना ही ऊपर गया उतना ही नीचे को आया। तो ऐसे में ट्रेड करना जो है वो ठीक नहीं होता जब ऐसा डाटा आता है जिसमें कि मिक्स्ड सा रिएक्शन होता है। तो उसमें यहाँ पर देखिए ऊपर जितना गया उतना ही नीचे भी आ गया। और अभी जो बाकी सारी चीज़ें हैं मिला करके अगर हम देखें तो ज़्यादातर जो चांसेस लग रहे हैं इसके डाउन साइड के ही फिलहाल अभी भी लग रहे हैं। तो यहाँ पर अभी ये नीचे की ओर को गिर रहा है। तो अब नेक्स्ट डे की अगर हम बात करें तो 28 तारीख को भी डाटा आना है और बहुत ही इंपॉर्टेंट डाटा आना है दोस्तों, और वो है जीडीपी का डाटा। शाम को डाटा आना है, यूनाइटेड स्टेट्स का जीडीपी का डाटा भी आना है, तो उसकी वजह से यहाँ पर क्रूड ऑयल में काफ़ी अच्छा मूव हमें देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे जीडीपी यूनाइटेड स्टेट्स की अच्छी आती है, बढ़ी हुई आती है, तो वो क्रूड ऑयल के लिए भी अच्छा होगा और USOIL के लिए भी अच्छा होगा। लेकिन अगर जीडीपी अगर घटी हुई आती है तो क्रूड ऑयल और USOIL के लिए वो नेगेटिव चीज़ होगी।
तो उसके ऊपर आपको नज़र रखनी है। पूरी डिटेल में मैंने वीडियोस बना रखी है, यहाँ पर आई बटन में आपको वीडियो मिल जाएगी, उसका लिंक आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और डेली हम आपके लिए ऐसी वीडियो लेकर के आते हैं जिसमें हम नेक्स्ट डे के लिए बताते हैं कि कौन सा डाटा आएगा, कौन सी न्यूज़ आएगी जिसका इंपैक्ट डलेगा। तो आप उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए, डेली बेसिस पर देखा कीजिए, जिससे कि आपको पता रहे कि किस टाइम पर कौन सा मूव यहाँ पर हमें देखने को मिल सकता है। तो उस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिए यहाँ पर। और दोस्तों यहाँ पर अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पर क्या हमारे लेवल्स रहेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि डाटा आना है और इसके अलावा यहाँ पर नेगेटिव चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं और तो इसलिए अब हम लेवल्स की बात कर लेते हैं। तो सिक्स सेवन सिक्स नाइन के नीचे रेड कैंडल की अगर क्लोजिंग आती है वन आवर वाले टाइम फ्रेम पर, तो यहाँ पर जो नेक्स्ट हमारा टारगेट यहाँ पर रहेगा वो रहेगा सिक्स सेवन फाइव जीरो का। और इसके बाद भी अगर हमें नेक्स्ट यहाँ पर रेड कैंडल देखने को मिलती है तो उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट टारगेट यहाँ पर रहेगा वो रहेगा यहाँ पर सिक्स सेवन टू नाइन का। और इसके बाद भी अगर रेड कैंडल की क्लोजिंग हमें देखने को मिलती है दोस्तों, और अगर डाटा अगर यूनाइटेड स्टेट्स का अच्छा नहीं आता है तो उसके बाद यहाँ पर सिक्स सेवन ज़ीरो नाइन का लेवल हमें नीचे को देखने को मिल सकता है। और इसके बाद भी अगर यहाँ पर उससे मतलब जो जीडीपी का जो डाटा आना है शाम को आना है, अगर उस उस तक ही उस टाइम तक ही अगर ये इस लेवल तक पहुँच गया तो उसके बाद अगर जीडीपी जो है अच्छी नहीं आती है यूनाइटेड स्टेट्स की, तो ये और नीचे यहाँ पर गिर सकता है। तो इसके ऊपर आप नज़र रखिए, डाटा के ऊपर नज़र रखिए। लेकिन अगर यहाँ पर डाटा पॉजिटिव आता है तो नीचे से ऊपर की ओर के लेवल्स जो हैं वो यही रहेंगे। यहाँ पर एक लेवल टूटता है, टूटने का मतलब है कि क्लोजिंग आनी चाहिए। उसके बाद नेक्स्ट लेवल जो है आप यहाँ पे इन्हें ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आप उन्हें अपने जो आपका चार्ट है उस पर आप ड्रॉ कर सकते हैं। यहाँ पर ऊपर की तरफ के लिए सिक्स सेवन नाइन फोर के ऊपर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है अगर, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इस इसका सिक्स सेवन नाइन सेवन पर एक इसका पिवट है, तो पिवट के ऊपर अगर ग्रीन कैंडल की क्लोजिंग आती है तो सिक्स एट वन फाइव हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो यहाँ पर सिक्स एट थ्री फाइव हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। और दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियो में भी कहा था कि स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है, यहाँ पर स्ट्रॉन्ग डाटा होना चाहिए तभी ये इस लेवल को तोड़ पाएगा, नहीं तो ये इस लेवल को तोड़ना इसके लिए काफ़ी मुश्किल होगा। तो इसलिए जो है क्रूड ऑयल के ये लेवल्स मैं आपको बता रहा हूँ। और क्रूड ऑयल में लाखों में आपको मार्जिन रखना पड़ता है जब आप ट्रेडिंग करते हैं, तो छोटे ट्रेडर्स और जो नए ट्रेडर्स होते हैं उनके लिए प्रॉब्लम होती है। तो आपके लिए सॉल्यूशन ये है कि आप USOIL में ट्रेडिंग कीजिए। USOIL में भी सब कुछ सेम वही है, लेकिन इसमें आपको मार्जिन रखना ही नहीं होता। सिर्फ थ्री पॉइंट नाइन फाइव डॉलर आपके अकाउंट में होने चाहिए और आप ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं। ये सबसे बड़ा फायदा है इसका। और साथ ही यहाँ पर आप जो है सैटरडे संडे को भी ट्रेडिंग कर सकते हैं क्रिप्टो करेंसी में, ये भी फायदा है। और यहाँ पर गैप अप और गैप डाउन की समस्या भी नहीं आती, तो आ, क्योंकि जो मार्केट है वो पूरा टाइम चली रहती है और आप जो है पूरा टाइम ट्रेडिंग कर, कर सकते हैं। यहाँ पर जिस टाइम एम mcx क्लोज होता है उस टाइम भी आप यहाँ पर ट्रेडिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है आप USOIL में ट्रेडिंग करने के लिए आपके पास एक्सनेस का फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट आप ओपन कीजिए, क्योंकि एक्सनेस जो है वो दुनिया का सबसे बेस्ट प्लेटफॉर्म है फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए और जो है सबसे ज़्यादा जो वॉल्यूम्स आती हैं वो सिर्फ एक्सनेस पर हैं। बाकी जो प्लेटफॉर्म है कहीं बैन भी हो चुके हैं तो आप उनको यूज़ ना करें। और एक्सनेस जो है मैं सालों से यूज़ करता हूँ, तो इसलिए मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से भी आपको ये कह सकता हूँ, रेकमेंड करता हूँ कि आप उसे यूज़ कीजिए। आपकी हेल्प के लिए यहाँ पर वीडियोज़ बना रखे हैं, कैसे अकाउंट ओपन करना है, आई बटन में कैसे मनी ऐड करनी है, कैसे विड्रॉ करनी है, तो आप उन वीडियोज़ को देखिए और जल्दी से अपना फॉरेक्स ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कर लीजिए। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी सबसे ऊपर आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आप सीधा एक्सनेस के वेब पेज पर पहुंच जाएंगे और वहाँ से आप एक्सनेस का अकाउंट ओपन कर सकते हैं इन वीडियोज़ की हेल्प से। और दोस्तों यहाँ पर जो इनका कस्टमर केयर सपोर्ट है वो भी बेस्ट है और सीधा जो अकाउंट में पैसे आते हैं वो विद इन वन और टू आवर के अंदर अंदर आपके अकाउंट में पैसे आ जाते हैं। तो बहुत ही बढ़िया प्लेटफॉर्म है, मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि आप यूज़ कीजिए इसे। और यहाँ पर लेवल से अगर 81.17 के नीचे रेड कैंडल की अगर क्लोजिंग आती है तो 80.98 हमारा नेक्स्ट टारगेट रहेगा। उसके बाद नेक्स्ट कैंडल की क्लोजिंग आती है रेड कैंडल की तो नेक्स्ट टारगेट 80.78 रहेगा और इसके नीचे भी रेड कैंडल आती है तो 80.58। ये आप लेवल्स अपने ड्रॉ कर लीजिए। ऊपर की तरफ के लेवल्स जो हैं यहाँ पर ये पिवट है, यहाँ पर 81.39 के ऊपर ग्रीन कैंडल आती है तो नेक्स्ट टारगेट 81.51, इसके ऊपर भी ग्रीन आती है तो 81.68 और इसके ऊपर भी ग्रीन कैंडल आती है तो यहाँ पर नेक्स्ट टारगेट 81.87। लेकिन ऊपर की तरफ के लिए डाटा का सपोर्ट होना बहुत ज़रूरी है। अगर डाटा सपोर्ट नहीं करेगा तो ऊपर की तरफ के लेवल्स यहाँ पर जो है वो थोड़े रिस्की रहेंगे, क्योंकि यहाँ पर रेसिस्टेंस स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है इस पूरे एरिया में, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर ट्रेडिंग कीजिए। तो दोस्तों ये है लेवल्स जो कि USOIL और क्रूड ऑयल में हमने आपको बताए। I hope आपको ये वीडियोस पसंद आ रही हैं। अगर वीडियोस पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये वीडियोस आपको सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए बनाई जा रही हैं, हम सभी रजिस्टर्ड फाइनेंशियल एडवाइजर्स नहीं है, तो ट्रेड लेने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह लीजिए। Have a nice day, good bye and stay safe.